नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Vijay Vidrohi। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। और अगले सात आठ मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। maharashtra की राजनीति की बात करेंगे। कुल मिलाकर sharadpawar के भतीजे और maharashtra में BJP गठबंधन वाली सरकार में उप मुख्यमंत्री ajitpawar ना घर के रहे हैं ना घाट के। एक तरफ वो पछता रहे हैं कि अपनी पत्नी सुनेत्रा को क्यों अपनी चचेरी बहन सुप्रिया सुले के खिलाफ चुनाव मैदान में बारामती से क्यों उतार दिया गया। दूसरी तरफ उनको लग रहा है कि पता नहीं कब झटका लग जाए, क्योंकि ऑर्गेनाइजर से लेकर संघ करीब करीब साफ साफ कह चुका है कि BJP को जरूरत नहीं है ajitpawar की, ajitpawar को साथ लेने से नुकसान ही होगा, ऐसी BJP में भी चर्चा चल रही है। इसीलिए ajitpawar खुलकर बैटिंग करने में लगे हैं। वो अपने चाचा को maharashtra का सबसे बड़ा नेता बता रहे हैं, परिवार का मुखिया बता रहे हैं और इनडायरेक्ट रूप में अब कह रहे हैं कि अजी amitshah ने जो कहा और जो आलोचना की, जिस ढंग से, जिस स्वर में भ्रष्टाचारियों का सरगना कहा अजी sharadpawar को, वैसा नहीं कहना चाहिए था। पछता रहे हैं कि उन्हें अपनी पत्नी को नहीं लड़ाना चाहिए था, लेकिन क्या चाचा इतने नरम दिल हैं? अगर चाचा इतनी नरम दिली दिखाते रहे और बयानों पर पसीजते रहे तो फिर तो राजनीति हो गई होली sharadpawar की। तो sharadpawar माफी देने के लिए तैयार लगते नहीं हैं। ajitpawar की चिंता दरअसल ये है कि बारामती में उनके अपने भाई के बेटे योगेंद्र पवार को sharadpawar ajitpawar के खिलाफ विधानसभा चुनाव में उतार सकते हैं। ऐसा हुआ तो बड़ी आ, क्या कहा जाए इसको, बड़ी बेइज्जती हो जाएगी और अपने ही भतीजे के हाथों हार गए तो रही सही राजनीति भी हाथ से निकल जाएगी। और हारने के आसार भी हैं। लोकसभा चुनाव में पूरा जोर लगाया ajitpawar ने, लेकिन सुप्रिया सुले करीब करीब एक लाख अट्ठावन हजार वोटों से जीत जाती है। बारामती विधानसभा सीट जो कि लोकसभा सीट के तहत आती है, जो वहां ajitpawar का जो गढ़ है, वहां पर ajitpawar अपनी पत्नी सुनेत्रा पवार को अड़तालीस हजार की की हार दिलवा देते हैं। यानी अड़तालीस हजार वोट उन्हीं की अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में सुप्रिया सुले को ज्यादा मिलते हैं। तो ऐसे में क्या मुकाबला हो पाएगा?
उधर ajitpawar के लिए संकट की बात है कि महा विकास अघाड़ी को भी उनकी कोई जरूरत नहीं है। sharadpawar को ajitpawar की कतई कोई जरूरत नहीं है। बाकी जो अपने हिसाब से देख रहे हैं किन लोगों को लेना है किन लोगों को नहीं लेना है, क्योंकि लाइन लगाकर लोग बैठे हुए हैं ajitpawar की पार्टी के कि वो वापस आना चाहते हैं। और महा विकास अघाड़ी के लिए खुशखबरी ये है कि अभी उद्धव ठाकरे का दिल्ली आना हुआ था, मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, rahulgandhi वगैरह से मिले और सीट शेयरिंग का एक रास्ता, एक फॉर्मूला करीब करीब तैयार हो चुका है। उसमें किसी तरह का विरोधाभास जैसी स्थिति आने वाली नहीं है। फिलहाल तय हुआ है कि वहां देखिए दो सौ अट्ठासी सीटें हैं लोकसभा की, अब विधानसभा की दो सौ अट्ठासी और लोकसभा की अड़तालीस सीटें हैं। तो अड़तालीस में से congress के पास निर्दलीय को मिलाकर चौदह हैं, sharadpawar के पास आठ हैं और नौ सीटें हैं उद्धव ठाकरे के पास, कुल इकतीस सीटें हैं। इनको अगर विधानसभा की सीटों में कन्वर्ट किया जाए तो करीब एक सौ चौंसठ, एक सौ पैंसठ सीटें बैठती हैं। लेकिन अगर विधानसभा की सीटों की बात की जाए, मौजूदा संख्या की बात की जाए, तो BJP के पास एक सौ तीन सीटें हैं। sharadpawar से अलग हुए ajitpawar, उनके पास उनतीस सीटें हैं। eknathshinde के पास सैंतीस सीटें हैं, बाईस अन्य का निर्दलियों का समर्थन हासिल है। उधर महाविकास की बात की जाए तो congress के पास सबसे ज्यादा सीटें बची हैं सैंतीस, पहले उनकी पैंतालीस छियालीस हुआ करती थी। sharadpawar के पास तेरह और उद्धव ठाकरे के पास पंद्रह सीटें हैं। कुल मिलाकर दो अदर्स का साथ है तो सड़सठ सीटें हैं। लेकिन इनके हिसाब से मत देखिए, दो हज़ार अठारह में जो हुआ उसके बाद से इतना पानी बह चुका है, इतना पानी बह चुका है कि दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार अठारह नहीं, दो हज़ार उन्नीस में जो हुआ, दो हज़ार चौबीस बिल्कुल नया है। तो मोटे तौर पर महा विकास अघाड़ी में यह तय हुआ है कि पिछली बार उद्धव ठाकरे संयुक्त रूप से यानी shivsena, sharadpawar संयुक्त रूप से यानी ncp और congress जहां जहां जीती थी वहां वहां वो लड़ेगी, वो सीटें उनके लिए परमानेंट सुरक्षित रख दी गई हैं। ऐसी सीटों की संख्या एक सौ पचपन बताई जाती है। अब बच गई करीब एक सौ तीस सीटें। तो तय ये हुआ है कि जो जहां रीजन में मजबूत है उस रीजन में वो ज्यादा से ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ेगा। जहां रीजन में भी हर जगह मजबूत हो नहीं सकता, जहां उसको लगेगा कि एक आध जगह कमजोर है तो वो स्वेच्छा से कह देगा कि यहां, अ, उनको दूस-, अपने गठबंधन के दूसरे साथी को चुनाव लड़ना चाहिए या नहीं लड़ना चाहिए। जैसे कि विदर्भ में congress मजबूत है तो congress ज्यादा सीटों पर लड़ाई लड़ेगी। मराठवाड़ा, पश्चिमी maharashtra के अंदर sharadpawar की पार्टी मजबूत है। मुंबई, थाने, नासिक, कुछ उपनगरों में, अ, shivsena मजबूत है। तो इलाके वाइज चुनाव लड़ा जाएगा, मोटे तौर पर यह तय हुआ है।
तो ये फॉर्मूला कितना काम आएगा ये देखना दिलचस्प है। congress चाहती है कि लोकसभा चुनाव में उसका प्रदर्शन रहा अच्छा रहा तो पिछली बार जितनी सीटों पर लड़ाई लड़ी थी उससे ज्यादा विधानसभा की सीटें उन्हें लड़ने के लिए दी जाए। उद्धव ठाकरे को लगता है कि कम से कम डेढ़ सौ सीटें उनको मिलनी चाहिए लड़ने के लिए, और उसके दो असर होंगे। एक तो वो बता सकेंगे कि सबसे ज्यादा प्रभाव उनका है, दूसरा ज्यादा सीटों पर लड़ेंगे तो ज्यादा कैंडिडेट जीत कर आएंगे तो मुख्यमंत्री बनने का रास्ता पूरी तरह से साफ हो जाएगा। वैसे भी मुख्यमंत्री बनने में किसी तरह की कोई अड़चन, कोई दिक्कत नहीं है। ना तो sharadpawar मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, ना सुप्रिया सुले को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं, ना congress की इच्छा है कि उनका कोई मुख्यमंत्री बने। उद्धव ठाकरे को लेकर कोई टंटा ही नहीं है। तो कुल मिलाकर मोटे तौर पर लग रहा है कि हो सकता है कि उद्धव ठाकरे 140 सीटों के आसपास लड़ें, 135, 140 सीटें ये हो सकती हैं, पांच सात ऊपर नीचे सीटें हो सकती हैं। congress 70-75 सीटों पर लड़ सकती है और 65-70 सीटों के आसपास sharadpawar की पार्टी लड़ सकती है। मोटे-मोटे तौर पर यह फॉर्मूला क्या निकलेगा। महा विकास अघाड़ी में कुछ ज्यादा संकट नहीं है, एजेंडा भी तय है, चुनावी मुद्दे भी तय है, sharadpawar का नेतृत्व भी उद्धव ठाकरे को मंजूर है, rahulgandhi, सोनिया गांधी सबको मंजूर है और एक तरह से sharadpawar की देखरेख में, उनके संरक्षण में ये चुनाव होने जा रहा है। मराठों का आंदोलन, उसका फायदा मिलेगा महा विकास अघाड़ी को, और इसके साथ साथ मराठों के आंदोलन के कारण दलितों में जो भ्रम की स्थिति पैदा हुई है, जिसका कोई रास्ता निकालने में BJP अभी तक कामयाब नहीं हुई है, उसका भी इनडायरेक्ट रूप में फायदा महा विकास अघाड़ी को मिल सकता है। महाविकास महायुति यानी BJP का गठबंधन अभी जो सरकार में है वो इस कदर डरा सहमा है कि छियानवे हजार करोड़ की, यकीन नहीं आएगा, फिर मैं बता दूं, छियानवे हजार करोड़ रुपए की रेवड़ियां वो बांट चुका है, जिसमें महिलाओं के लिए और <clears throat> पुरुषों के लिए सिलेंडर सस्ता और बहुत सारी योजनाएं बाकी हैं, शामिल हैं इसके अंदर। तो देखना दिलचस्प होगा कि maharashtra में क्या होता है। अभी की सूरत ये बता रही है कि sharadpawar की बात हो सकता है सच साबित ना हो जाए, जिसमें उन्होंने कहा था दो सौ अट्ठासी में से दो सौ पच्चीस सीटें महा विकास अघाड़ी को मिल सकती हैं। कोई हैरानी नहीं होगी। शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। शुक्रिया।